Avinash Mishra और चाहत की हो चुकी है घर में बड़ी लड़ाई, वो भी Vivian Dsena को लेके। जैसे कि आप लोगों ने एक प्रोमो प्रोमो तो देख ही लिया है कि Vivian Dsena को चुमा के बोलती है कि क्यों चाहत की बॉटल तोड़ी। हालाँकि क्या हुआ है वो पूरा सीन, विवियन ने आखिरकार ऐसा किया क्यों है, क्यों किया भी है कुछ ऐसा या कुछ और ही चीज़ थी, वो मैं आने वाली वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी। यही सब चीज़ें जो है वहाँ पर चल रही थी। सब लोग जो है चाहत को चुप रहने के लिए बोल रहे थे कि खाना वाना बन रहा है, तो अविनाश ने भी ये बात बोल दी कि भाई चुप हो जाना, क्यों ये सब चीज़ें, मैं क्यों चुप हूँ, वो क्यों ऐसा बोल सकता है, क्या मैं डरती हूँ क्या? वो खुद ही अपने आप ही बजी जा रही थी। जब चुम ने ऐसा बोला वो बस बजना स्टार्ट हो गई, Chahat Pandey ने बजना स्टार्ट कर दिया, क्या मैं डरती हूँ, मुझे क्या धमकी दे रहा है, क्या नॉमिनेट कर देगा, मैं नॉमिनेट काफ़ी टाइम से होती हुई आई हूँ, मैं किसी से डरती नहीं हूँ। तो ये बोलना शुरू कर दिया इसने। सब लोगों ने बोला कि चाहत कोई बात नहीं, रहने दे, ख़त्म कर इसको, तो कोई बात नहीं, खाना वाना सब लोग हंसी खुशी जो है बना रही हैं। और वहाँ पर अविनाश ने भी बोला, अविनाश के ऊपर चढ़ गई, तू आ गया असिस्टेंट, मेरी उससे बात हो रही है, तू आ गया असिस्टेंट यहाँ पर बन के, वो कौन होता मेरे को ऐसा बोलने वाला, नॉमिनेट करने वाला। तो इसने भी ये बात बोली कि तेरे को और नया वर्ड दूं, बस बोले जा रही है, बोले जा रही है, मैं तुझे कुछ वर्ड जो है बोलता है, मेरे अभी दिमाग में नहीं है, कुछ वर्ड जो है नया वर्ड और दे देता है चाहत को, और चाहत शुरू हो जाती है, दिखा दी अपनी औकात, बस इतनी ही है तेरी औकात, यही सब चीज़ें तू कर सकता है, तो मैं तो तेरे मुंह भी नहीं लगना चाहती, तू बीच में क्यों आया है। तो जो है अविनाश ने भी ये बात बोल दी कि भाई तेरे को मुझसे भाव नहीं मिल रहा ना, तेरे को मैंने भाव नहीं दिया, मैं तो तेरे पास नहीं आया था, तू ही लगेज रूम में मेरे पास आई थी कि अविनाश तुझसे कुछ बात करनी है। तो श्रुति का बीच में आ जाती है और श्रुति को बोलती है कि उसकी गुड इंटेंशन थी यार, तेरे से बात करना था। तो बोलता है अविविन बोलता है कि गुड इंटेंशन इसकी कभी नहीं हो सकती कि ये क्या क्या सब चीज़ें करती है, सबको पता है। यहाँ पर ये पूरी लड़ाई जो है Chahat Pandey ने जानबूझ के बेफालतू की पिक की, जो कि आप लोगों को कल के एपिसोड में देखने के लिए मिलेगी। और ये लड़ाई जो है शुरू विवियन की बॉटल तोड़ने पे हुई, पर बॉटल आखिरकार तोड़ी क्यों है Vivian Dsena ने, ये बात मैं आप लोगों को आने वाली वीडियो में बताने वाली हूँ। जहां पर अविनाश ने भी काफ़ी खरी खोटी सुनाई कि भाई मेरे ऊपर से फोकस हो हटा ले तू, ये भी जो है बहुत सारी चीज़ें सुनाती है, तू असिस्टेंट है, और एक ही लूप में जो है दोबारा दोबारा से बच जाती है। और Chahat Pandey का प्रोमो देखने के बाद ही मैंने एक बात जो जज की थी, जो प्रडिक्ट की थी, वो बात वही है, सही ही हूँ। और ये चीज़ देख के मुझे अभी पता चल गया कि मैं सही प्रडिक्शन करती हूँ। Chahat Pandey को सिर्फ और सिर्फ लड़ाई करनी थी और मुद्दा बनाना था, और सोने पे सुहागा तब हो गया जब वो लड़ाई जो है विवियन और अविनाश के साथ हो रही है, क्योंकि विवियन और अविनाश के साथ जब से इनकी लड़ाई होती है तब जो है इनको बाहर बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, इनको जो है उसके बारे में कहीं ना कहीं हिंट्स जो है वो मिलती हैं, इसीलिए ये जानबूझ के इतना करती हैं। और काफ़ी तेज़ बंदी है भाई चाहत, तेज़ बंदी है, दिखाई देता है। क्या है आपका कहना, बताइए ज़रूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।